हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SOL Solutions। मैं चंदन कुमार हाजिर हूं आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक मोस्ट इंपॉर्टेंट unit की, जो कि unit नंबर 4 है, उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो कि MPS पढ़ रहे हैं, यानी मास्टर ऑफ political science, और उनके पास में mpse-008 का जो ये सब्जेक्ट है। सो गाइस, आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट ये वीडियो रहने वाली है, क्योंकि इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट आप लोगों के क्वेश्चंस बनेंगे हम इस unit के कवर करेंगे। दूसरी बात, ये एक इंट्रोडक्शन क्लास है इस पूरे के पूरे, अ, unit की, तो एक क्योंकि काफ़ी बड़ा unit है, अगर आप देखेंगे तो इसमें बहुत सारे पॉइंट्स को आपको कवर अप करना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको ये समझना है भारतीय संविधान में राज्य, यानी भारतीय जो संविधान है उसके अकॉर्डिंग राज्य व्यवस्था कैसे डिवाइड की गई है। इसमें बेसिकली मैं आप लोगों को बता दूं कि स्टार्टिंग में फेडरेशन के बारे में आप लोगों को अच्छे तरीके से पढ़ना है, क्योंकि ये बार-बार ही आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये एक इंट्रो क्लास रहेगी, हर एक क्वेश्चन इस unit से कोई भी क्वेश्चन आप अगर आप अटेंड कर रहे हैं तो उसके अंदर ये काम में आने वाला है। सबसे पहले हम स्टार्ट कर रहे हैं इसकी प्रस्तावना। तो भाई इसकी प्रस्तावना आप सभी को याद रखना है कि भाई भारत एक संघवादी देश है, भारत का संविधान जो है भारत को एक संघवादी राज्य की घोषणा करता है। और अगर हम बात करें भारत ने जो ये संघवाद का मॉडल है ये कहाँ से अपनाने की बात करी है, तो भाई भारतीय सरकार जो अधिनियम ब्रिटिश सरकार से आया था उसके अधिनियम 1935 से इससे इसको गठित किया गया है। दूसरी बात आप लोगों को ध्यान रखना है, भारत का जो संघवाद है वो किससे सबसे ज़्यादा मैच खाता है, तो वो कनाडा के जो संघवाद में या कनाडा के जो संघवाद है उससे हमारा बहुत ज़्यादा मैच खाता है, क्योंकि कनाडा के संविधान में भी जो बातें कही गई है और संघवाद को लेकर और भारतीय संविधान में वो लगभग लगभग सेम है। तो भाई आपको यहाँ पर एक चीज़ ये याद रखनी है कि भाई भारत ने अपना जो संघवादी मॉडल है भारत सरकार अधिनियम 1935 से गठित किया है। दूसरी चीज़ आप लोगों को यहाँ पर यह भी नीचे याद रखना है कि भाई भारत में क्या है, दो स्तर पे शासन होता है। वैसे तो भारतीय जो संघवाद है वो तीन स्तर का है। पहली बात आप लोगों को समझना है कि संघवाद का मतलब क्या होता है, तो संघवाद का सिंपल सा मतलब है दो या दो से अधिक स्तर के जब शासन होते हैं तो उसे संघवाद कहा जाता है। दूसरी बात कि भाई दो या दो से अधिक स्तर, तो भारत में तीन स्तर है। सबसे पहली बात आपको केंद्रीय स्तर है, दूसरा राज्य स्तर है और तीसरा है पंचायत यानी लोकल बॉडीज है। ये भी भारत में एक शासन का ही स्वरूप है। तो आप लोगों को ध्यान रखना है भारत में किस तरीके से संघीय व्यवस्था का विभाजन किया गया है, तीन भागों में विभाजन किया गया है। पृष्ठभूमि की बात करें तो भाई जो पूरी दुनिया में सबसे पहला अगर कोई संघवादी देश बना था तो वो था संयुक्त राज्य अमेरिका। और अगर हम देखें तो संयुक्त राज्य अमेरिका के अंदर संघवाद का जो गठन है वो किस रूप में हुआ था, कब हुआ था, 1989 में। आप लोगों को ये भी बहुत इंपॉर्टेंट लाइन लिखी है कि यूएसए का जो संविधान है वो डायरेक्टली भारत यूएसए को ये कहता है कि भाई यूएसए एक संघवादी राज्य है। यहाँ पर राज्य शब्द जो है, राज्य संघ का मतलब है कि कई देशों से मिलकर बना है। आप सभी को ये पता होना चाहिए, जब यूएसए बना था तो उसके लिए जो ये संघ शब्द जो ये प्रयोग हुआ है, ये प्रयोग राज्य के लिए ही हुआ था। और ये क्या था, कई राज्यों का एक संघ था। यहाँ पर इस जगह पर ये डायरेक्टली आप लोगों के लिए ये बात क्लियर की गई है। इसके बाद में आगे चल के ऐसा नहीं कि हर जगह पर राज्य ही कहा जाता है, अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग समय में संघवाद की शासन व्यवस्था उत्पन्न हुई है और संघवाद वहाँ पर चल रहा है, जैसे भारत ने बाद में अपनाया है। तो ऐसे ही कई जगहों के नाम है, जैसे स्विस राज्यों की बात करते हैं तो वहाँ पर क्या कहा जाता है, कैंटॉन कहा जाता है। इसका अगर हम शाब्दिक अर्थ बताएँ तो फ्रांसीसी अर्थ इसका मतलब होता है प्रांत। दूसरा अगर हम कनाडा की बात करें तो कनाडा में क्या बोला जाता है, प्रोविंसेस, प्रोविंसेस बोला जाता है, आपको ध्यान रखना है। प्रोविंसेस का मतलब भी यहाँ पर एक तरीके से दो स्तर की शासन वाली व्यवस्था की सरकार से या प्रांत या फिर अलग राज्य से ही होता है। इसके बाद जबकि हम रूस की बात करते हैं यानी समाजवादी सोवियत संघ की, तो वहाँ पर रिपब्लिक नाम दिया गया था। आप सभी को पता होना चाहिए कि जो रूस है 1917 की क्रांति के बाद में 15 गणराज्यों में विभाजित था, यानी उससे पहले विभाजित था और उस क्रांति के बाद में वो संगठित हो गया था। इसी तरीके से अगर हम बात करें तो भाई भारत के अंदर भी चार प्रकार के राज्य हैं भारत के अंदर। पहली बात हम सभी के बारे में डीप से पढ़ने वाले हैं, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है ए, बी, सी और डी, चार तरीके की हमने भारत में किसके बारे में बात करी है, राज्यों में भारत को विभाजित किया गया है। सबसे पहली बात अगर हम बात करें भारत में किसको किस किस भागों में विभाजित किया गया है, तो भाई भारत के अंदर राज्य जो है एक और दूसरा केंद्र शासित प्रदेश, और इसके बाद में वे राज्य जिन्हें केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा नहीं मिला और कुछ ऐसे जो खास हैं, इन सब के बारे में डीप से बात करेंगे। लेकिन यहाँ पर आपको सबसे पहले संघवाद का मतलब अर्थ स्पष्ट होना चाहिए। तो संघवाद का सिंपल सा एक अर्थ होता है कि जहाँ पर दो या दो से अधिक स्तर के शासन होते हैं वो फेडरेशन या संघवाद कहलाता है। विश्व में संघवाद को दो भागों में विभाजित किया जाता है, पहला अमेरिका और स्विट्जरलैंड जैसे देशों के अनुसार, यानी जहां पर कई देश मिलकर एक संघवाद का निर्माण करते हैं, जैसे अमेरिका में भी है 50 से अधिक देश हैं वो मिलकर एक संघवाद का निर्माण करते हैं, ऐसे ही स्विट्जरलैंड में भी। लेकिन दूसरी ओर ऐसे देश होते हैं जो अपने ही कई टुकड़े कर देते हैं और फिर एक संघवाद का निर्माण करते हैं, जैसे भारत और कनाडा में। तो इसके साथ साथ इसके अंदर तीन और विशेषताओं की बात करें, तीन मुख्य बातों की बात करें संघवाद की, तो यहाँ पर आपको सबसे इंपॉर्टेंट ये बात यही याद रखनी है कि भाई दो स्तर का शासन होगा, संघवाद के अंदर शक्तियों का बंटवारा होगा, और ज़्यादातर हम देखते हैं कि भाई संघवाद के अंदर लिखित संविधान हमें ज़रूर देखने को मिलता है। ये भी इसकी एक खूबसूरती है। इसके साथ साथ और भी बात है, जैसे भारत में राज्य प्रणाली का बोध कराने वाली बातों को वर्णन करें, पेपर में क्वेश्चन यहाँ से बनता है। तो ये तो अब तक हमने जो बात करी ये तो एक इंट्रोडक्शन की बात थी जो आप लोगों को लिखना ही लिखना है। लेकिन जब क्वेश्चन आपके एग्जाम में ये आएगा कि भारतीय राज्य प्रणाली का बोध कराने वाले विषयों का वर्णन करें, तो ये तीन विषय हैं जो अब मैं टीम आगे डीप से पढ़ना है तो हम इसके बारे में एक सेपरेट अलग वीडियोस बनाएंगे, तब उसके अंदर बात करेंगे। फिलहाल के लिए आप लोगों के लिए यही है कि आप लोग इस इंट्रोडक्शन को या तो आपके अगर आपके पास बुक है, क्योंकि IGNOU की सर्विसेज क्या है, बहुत सारे स्टूडेंट्स के मैसेजेस आ रहे हैं कि सर बुक्स नहीं पहुंच रही, तो भैया आप डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास नहीं है तो आप इनके नोट्स बनाना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि अब आपके एग्जाम आ चुके हैं। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करें, कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी, और साथ ही साथ आप लोग क्या कर सकते हैं, इसे अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर भी कर सकते हैं। सेकंड चीज़ आप लोगों को ये भी याद रखना है कि अगर आप लोगों ने अब तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप्स को ज्वाइन नहीं किया तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और इसके अलावा आप हमें Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, हम वहाँ पर Instagram पर भी मौजूद है। चलिए गाइस, यही थी आज आप सभी के लिए अपडेट। अगर आप लोगों को इस वीडियो से वैल्यू मिली होगी तो वीडियो को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।